Hello guys, I am Tamanna, welcome back to my channel. Guys, आज मैं आप लोगों के साथ में समर की कुछ स्पेशल सा ड्रिंक शेयर कर रही हूँ, वो है मैंगो शेक। शेक तो सभी को पसंद होता है, बट ये जो मैंगो का शेक होता है ना, ये कुछ स्पेशल होता है। सिर्फ थ्री मिनट में गाढ़ा क्रीमी मैंगो शेक बनाने का एकदम आसान तरीका, वो भी कुछ ख़ास टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ में शेयर कर रही हूँ। तो आइए, उसके लिए मैंने ये लिए हैं टू मैंगो, और मैंगो को मार्केट से लाने के बाद अच्छे से वॉश करना है और इन्हें पील कर लेना है। मैंगो शेक बहुत ही सिंपल और बहुत आसान तरीके के साथ में आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। मैंगो शेक शायद ही कोई ऐसा हो जिसे कि पसंद नहीं हो। ये ऑल टाइम फेवरेट शेक है, ये हर किसी को पसंद आता है। तो कुछ इस टाइप से इसे पील कर लेना है और पील करने के बाद में इसे आपको पीसेस में कट कर लेना है। तो पीस आप रफली करें, ज़रूरी नहीं है कि बहुत बड़े या बहुत छोटे, ऐसा कुछ भी नहीं है। गाइस, समर्स आते हैं ना, तो बस सबसे पहले जो चीज़ याद आती है ना, वो है मैंगो शेक की। मैंगो शेक ऐसी है कि मतलब देखने के बाद ना दिल रुकता ही नहीं है। ऐसा होता है कि बस फटाफट मैंगो दिखे और शेक बनाएं, फटाफट पी लें। या हम लोग बाहर जाते हैं ना, तो बाहर आजकल ना बाकी के जो फूड्स होते हैं या कुछ भी और खाने का मन नहीं होता है, पिज़्ज़ा, बर्गर, सैंडविच कुछ नहीं, बस शेक दिल होता है, तो वो मैंगो शेक है। मैंगो शेक बहुत ही डिलीशियस होता है। तो बाहर हम लोग पीते हैं, तो क्यों ना आज सेम वैसे ही हम लोग घर में बनाएं कि कभी भी अगर दिल कर रहा है बाहर जाने का मन नहीं या किसी भी रीज़न से नहीं जा रहे हैं, तो बिल्कुल बाहर के जैसा हम लोग घर में बना लें मैंगो शेक। तो इस टाइप से हमें इसे स्लाइस में कट कर लेना है और जो इसके अंदर सीड्स होता है ना, उसे आपको रिमूव कर देना है, हटा देना है। तो देखिए कुछ इस टाइप से मैंने कट करके रख लिया है। तो मैंने टू मैंगो लिए थे, आप अपने अकॉर्डिंग ले लें। पीसेस में छोटे छोटे पीस में करने का रीज़न सिर्फ ये है कि ये जल्दी से ग्राइंड हो जाएगा, और अगर आप बड़े करेंगे तो भी हो जाता है ग्राइंड, बट थोड़ा सा टाइम लगता है। अभी ये लिया है मैंने एक ग्रेटर, तो हमें थोड़ी सी कोकोनट लेनी है, यानी कि गरी लेनी है, और इस टाइप से ग्रेट कर लेना है। आप चाहें ना तो ये डेसिकेटेड कोकोनट ना मार्केट में अवेलेबल है, ईज़िली अवेलेबल है, आप मार्केट से भी ले सकते हैं और चाहें तो कुछ इस टाइप से घर में बना सकते हैं। तो ये पल्प को अब लेना है, ये जो मैंगो के पीसेज है ना, इसको लेना है और एक, एक लेना है ग्राइंडिंग जार, उसमें आपको इसे डाल देना है। एक बढ़िया सी टिप देना चाहूँगी कि अक्सर ऐसा होता है ना, हम लोग जब इसे ग्राइंड करते हैं तो बस पीसेस डाला मैंगो के, शुगर डाला, मिल्क डाला, उसे ग्राइंड किया, तो इस टाइप से क्या होता है ना कि बीच बीच में कहीं ना कहीं इसके छोटे छोटे से पल्प आ जाते हैं, छोटे छोटे से पल्प में पार्टिकल्स आ जाते हैं।
तो हमें वैसा नहीं चाहिए। तो वो टिप मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ कि मैंगो डालने के बाद में इसे मैंने इसमें वन कप शुगर ऐड किए। तो आपने कप का मेज़रमेंट देख लिया कि मैंने कितना बड़ा कप लिया था और ये लिया है मैंने वन कप मिल्क। तो शुगर ना आप अपने अकॉर्डिंग इसमें ऐड करें जितना कि आपको मीठा पसंद हो, और बस इतना ही, इससे ज़्यादा मिल्क अभी आपको नहीं डालना है। आगे मैं डालूँगी मिल्क, बट अभी सिर्फ इतना ही डाल के हमें इसे बढ़िया से ग्राइंड कर लेना है। इस तरह से ग्राइंड करने से ये लम्स फ्री हो जाता है, इसमें कोई भी पार्टिकल्स नहीं रह जाते हैं। तो जूस पीने के टाइम माउथ में कोई भी पार्टिकल्स नहीं आएंगे। और अगर आपको पसंद हो तो आप अलग से क्रश करके इसमें ऐड कर सकते हैं, बट हम लोग जो जूस बना रहे हो बिल्कुल सेम मार्केट के जैसा, तो उसमें कोई भी पार्टिकल्स नहीं आते हैं मैंगो के। तो इस टाइप से इतना ही हमें इसे ग्राइंड करना है। तो ये देखिए एक प्यूरी जैसी बन के ये रेडी हो गई है बिल्कुल। ये पल्प देखिए कितना फाइन सा बन के रेडी हुआ है, एकदम थिक थिक क्रीमी क्रीमी। तो बस कुछ हमें इसी टाइप का ये पल्प चाहिए। तो अभी इस स्टेज पे हमें इसमें मिल्क ऐड करना है। तो मिल्क अब आप अपने अकॉर्डिंग ऐड करें जितना कि आपको ये गाढ़ा या पतला पसंद हो। वैसे जो ये मैंगो शेक है ना, ये गाढ़ा ही होता है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं अच्छा लगता। तो इसमें मिल्क ऐड करने के बाद में आपको इसे वापस से ग्राइंड करना है। अभी इसमें आप चाहें तो वनीला एसेंस डाल दें, या आप इसमें अगर आपको पसंद हो तो इलायची का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, और या आप इसमें केवड़ा एसेंस भी ऐड कर सकते हैं। तो तीन में से कोई एक आपको ऐड करना है, जो भी आपको पसंद हो ना वो आप इसमें ऐड कर दें। तीनों नहीं ऐड करना है, तीन में से कोई एक। तो मैं इसमें वनीला एसेंस ले रही हूँ। अगर आपको पसंद हो ना तो आप इलायची का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को डालना है और वापस से एक बार और ग्राइंड कर लेना है। अच्छा, अगर आपको रूह अफ़ज़े का फ्लेवर पसंद हो ना तो आप इसमें रूह अफ़ज़ा भी ऐड कर सकते हैं। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग करें, टू थ्री स्पून जितना कि आपको पसंद हो। इन सभी चीज़ों को डाल के आपको अच्छे से एक बार और ग्राइंड करना है। अगर आपको बहुत चिल्ड मैंगो शेक पसंद है तो इसी स्टेज पे आप इसमें कुछ आइस क्यूब ऐड कर दें। तो ये लीजिए, ये बढ़िया सा मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। तो आप देख रहे हैं ये एकदम फाइन पेस्ट बन के रेडी हो गया है। तो बस जैसा हमें चाहिए ये बिल्कुल वैसा है। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। तो ये मैंने एक ग्लास में इसे सर्व किया है और दूसरा ग्लास तो हम लोग इसे टू टाइप से बनाने वाले हैं। आपको जिस टाइप का पसंद हो आप उस तरह से कर सकते हैं। तो ये क्रश की हुई डेसिकेटेड कोकोनट है, वो मैंने थोड़ी सी इस पर स्प्रिंकल की है। और ये टूटी फ्रूटी है रेड कलर की, मैंने इसका वीडियो आप लोगों के साथ में शेयर किया था, आपने नहीं देखा तो प्लीज़ चैनल को चेकआउट करें। और ये लिया है मैंने क्रीम, जो कि दूध की मलाई होती है ना, ये वही है। तो ये इसके ऊपर थोड़ी सी क्रीम ऐड करनी है।
और एंड में लास्ट में चेरी ऑन द टॉप, इसकी जो मलाई है ना, इसके ऊपर बस हमें थोड़ी सी चेरी रखनी है। आप चाहें तो टूटी फ्रूटी रख दें या जो चेरी आती है ना, करौंदे वाली चेरी आती है, उसे भी आप रख सकते हैं। और अगर आपको पसंद हो तो कुछ इसके ऊपर नट्स भी ऐड कर सकते हैं। कुछ ड्राई फ्रूट्स को बारीक बारीक कट करके आप इस पर रख सकते हैं। तो ये लीजिए, हमारा बहुत ही क्रीमी क्रीमी मैंगो शेक बन के रेडी हो गया, जो कि बहुत टेस्टी है, ऑल टाइम फेवरेट है सभी का मैंगो शेक। तो आज का ये मैंगो शेक कैसा लगा, जैसा भी लगा हो ना, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से कर लीजिए, और कर लिया so thank you so much. Bell icon को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे वीडियोस की सारी नोटिफिकेशन आप लोगों तक टाइम टू टाइम पहुंचती रहे। तो गाइस कमेंट में बताइएगा कैसा लगे। Okay, till then bye.